Hello friends, welcome to my YouTube channel englishwithmaya. And कैसे हैं सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड आज हम लोग पढ़ने वाले हैं विलियम Wordsworth की बायोग्राफी एंड उनके वर्क्स के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो फ्रेंड देखिए अब <clears throat> ये जो हमारी सीरीज चल रही है, अभी तक हम लोगों ने विलियम शेक्सपियर की बायोग्राफीज एंड वर्क से लेकर के जितने भी उन्होंने प्ले लिखे हैं उनकी हम लोगों ने समरी कंप्लीट कर ली है एंड जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट करेक्टर थे कैरेक्टर को भी पढ़ लिया और उनकी जितनी मोस्ट इंपॉर्टेंट कोटेशन थी जिन जिन प्ले की ज़्यादा पूछी जाती है उन, उनकी हमने करवा दी है। तो फ्रेंड अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे, आप वहां जाके पढ़ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए आज हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं विलियम Wordsworth की। तो, तो देखिए फ्रेंड, देखिए जो विलियम Wordsworth थे उनका टाइम पीरियड कब से कब तक माना जाता है? 1770 से लेकर 1850 तक ये उनका टाइम पीरियड माना गया है। ठीक है फ्रेंड, ये उनका टाइम पीरियड में, और इस टाइम को हम क्या माना गया है? रोमांटिक एरा माना गया है। क्या माना गया है? रोमांटिक एरा माना गया है। ओके फ्रेंड, तो चलिए देख लेते हैं। देखिए उनका बर्थ हुआ था 7 अप्रैल 1770 में। 7 अप्रैल 1770 में विलियम Wordsworth जी का जन्म हुआ था। बर्थ प्लेस क्या था? At Cockermouth on the Derwent in Cumberland, north western England, known as the Lake District. मतलब नॉर्थ वेस्टर्न इंग्लैंड में लेक डिस्ट्रिक्ट नाम से वो प्लेस का नाम जाना जाता है, कोकरमाउथ ऑन द डेरवेंट। ठीक है, ये यहाँ पे उनका जन्म हुआ था। इनकी मृत्यु कब हुई थी? डेथ कब हुई थी? 23 अप्रैल 1850 में। कैसे हो गई थी मृत्यु? डाइड ऑफ प्ले, हाँ, pleurisy and age of 80, है ना। ये उनकी बीमारी का नाम है प्लेरिजी, हाँ, प्लेरिजी। और कितने साल में उनकी डेथ हुई थी? 80 ईयर्स वो जीवित रहे थे। ओके, 80 ईयर्स में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो देख लेते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट है आपका burial place S T Oswald church Grasmere. ये भी उन, उन्हीं से मतलब कि उनके प्लेस से रिलेटेड है। ओके, यहाँ भी वो रहे हैं। एंड पेरेंट्स कौन कौन थे? फादर का नाम था जॉन Wordsworth एंड मदर का नाम था अन कॉक्सन। ओके, तो ये भी कभी कभी पूछ लिया जाता है, मदर का नेम पूछ लेते हैं एंड फादर का भी नेम पूछ लेते हैं, तो आप लोगों को अच्छे से याद रखना है। ठीक है फ्रेंड, देख लेते हैं एजुकेशन के बारे में। उनकी एजुकेशन क्या है? हॉक्सहेड ग्रामर स्कूल, यहाँ पे उन्होंने जब छोटे थे तो ये एक grammar school, Hogshead grammar school नाम का एक स्कूल था जहाँ पे उन्होंने पढ़ाई की थी। और फिर उसके बाद जब यूनिवर्सिटी गए तो वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पढ़े हैं। कौन सी यूनिवर्सिटी में फ्रेंड?
कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में। ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, जैसे ऑप्शन में दे दिया गया ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज, है ना, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, तो आपको बताना है यहाँ पे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में उन्होंने एजुकेशन की थी। एंड तीसरा कॉलेज का नाम क्या था? S T John's college Cambridge. Cambridge में कौन सा कॉलेज था? S T John's college. Okay, तो ये तीनों मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, आपको बिल्कुल याद रख लेने हैं। ओके फ्रेंड, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट, उनका लव अफेयर किससे हुआ? सबसे पहले तो उनका लव अफेयर हुआ था मैरी एथसवेट से। किससे हुआ था फ्रेंड? मैरी एथसवेट से। लेकिन ज़्यादातर नाम किसका दिया होता है? एनेट वॉलन के, जो फ्रेंच वुमेन थी। इनके बाद में इनसे प्रेम हुआ, लेकिन पहले इनको किससे हुआ था? मैरी एथसवेट से। ओके, बाकी इनकी मैरिज किससे हुई थी? मैरिज हुई थी इनकी कजिन मैरी हचिनसन नाम की थी। ठीक है, इनका 4 अक्टूबर 1802 में उनकी मैरिज हुई थी। ठीक है, तो ये मैरिज भी इम्पॉर्टेंट बन जाता है ये पॉइंट, क्योंकि मैरिज के बारे में भी पूछ लिया जाता है कब हुई थी उनकी शादी, तो आपको बताना है 1802 में उनकी मैरिज हुई थी। किसके साथ? मैरी हचिनसन के साथ। ओके, वो इनकी क्या थी? कजिन्स थी। चलिए देख लेते हैं पोएट लॉरेट। अब ये पोएट लॉरेट कब इनको मिला था? 1843 से 50। Wordsworth became poet laureate in 1843 after the death of Robert Southey. Okay, तो विलियम, जो विलियम Wordsworth थे उनको पोएट लॉरेट कब किया गया? 1847 में। उसके बाद after the death of Robert Southey, किसके डेथ के बाद? रॉबर्ट साउदी के बाद। ठीक है, फिर ही initial refuse the honour, और इन्होंने ये जो इनको मतलब कि ऑनर मिला, सम्मान मिला, उनको क्या कर दिया इन्होंने? रिफ्यूज कर दिए थे, बट एक्सेप्टेड लेटर, लेकिन बाद में इन्होंने क्या कर लिया था? एक्सेप्ट कर लिया था। He wrote no official works, और इन्होंने कोई ऑफिशियल वर्ड्स नहीं लिखा। ओके, ऑक्यूपेशन क्या था इनका, पेशा क्या था? इंग्लिश रोमांटिक पोएट थे एंड क्रिकेट मतलब कि क्रिटिक थे। ठीक है, इनको, इनके जो पीरियड है उनको बोला गया है रोमांटिक पीरियड। ओके, इसीलिए इन्हें क्या, कौन से पी-, मतलब कि राइटर माने जाते हैं? रोमांटिक एरा के रोमांटिक पोएट माने थे, English romantic poet and critic माने जाते हैं। ओके फ्रेंड, तो ये थी इनकी समरी के बारे में। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट जान लेते हैं इनकी लाइफ से रिलेटेड। देखिए, he published his first piece of writing a sonnet in the European magazine. इन्होंने सबसे पहला जो अपनी एक सनेट लिखी थी किसमें? द यूरोपियन मैगजीन, है ना, ये पहला इनका वर्क था। इन 1791 में ही रिसीव्ड हिज बैचलर डिग्री। इन्होंने 1791 में बैचलर डिग्री मतलब कि बीए की डिग्री इन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से रिसीव किया था। ओके फ्रेंड, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
Next point, in November seventeen ninety, seventeen hundred ninety one में ही ट्रेवल्ड टू फ्रांस। ये इन्होंने कहाँ पे ट्रैवल किया? फ्रांस में ट्रैवल किए। Where he witness the middle stage of French revolution, है ना। ये विटनेस भी माने गए किसके? मिडिल स्टेज के फ्रेंच रिवोल्यूशन के, जहाँ, है ना, ड्यूरिंग हिज जर्नी, इनके जर्नी के दौरान ही fell in love with Annette what, मतलब कि वेलन। इनका जब ये जर्नी मतलब यात्रा कर रहे थे उन्हीं के दौरान इनको एक अनेट वाला नाम की एक लड़की से इनको प्यार हो गया, लव हो गया। ओके, फिर इन फरवरी 1793 में he published his first poetry collection an evening walk and descriptive sketch. जब उन्नीस सौ ति-, सत्रह सौ तिरानवे में इन्होंने पहली अपनी जो पोइट्री कलेक्शन था an evening walk and descriptive sketch, इनको इन्होंने पब्लिश करवाया था। ओके फ्रेंड, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है। In seventeen nine, nine, seventeen hundred ninety five he met Samuel Taylor Coleridge first time in Bristol in August 1795। ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है कि 1795 में वो किससे मिले थे? सैमुअल टेलर कॉलरिज से, ठीक है। इनसे पहली बार इन्होंने ब्रिस्टल में अगस्त 1795 में इनसे मिले थे। He again met Coleridge in Somerset the same year. फिर से दोबारा इन्होंने मतलब कि फिर से दोबारा इनसे मिले कॉलरिज से in Somerset in the same year, इसी ईयर में, ठीक है, फिर से दोबारा मिले। बिटवीन 1795 से 1797 ही रोट हिज ओनली प्ले। इन्होंने 1790 से 95 से लेकर के 1797 मतलब कि 2 इयर्स इन्होंने क्या लिखा था? ओनली प्ले लिखा था। क्या नाम था उनका? The Borderers a verse tragedy. ये दो प्ले इन दो सालों में इन्होंने लिखा था। ओके, चलिए देख लेते हैं next point. In 1797 Wordsworth and his sister Dorothy moved to Alfoxden House, Somerset. 1797 में Wordsworth और उनकी सिस्टर डोरोथी दोनों कहाँ गए? अल्फॉक्सटन हाउस समरसेट गए। ओके, फिर नेक्स्ट पॉइंट है Wordsworth रोट ए पोएम। तब उन्होंने एक पोएम लिखा, उसका नाम क्या था? पेटर बेल। क्या नाम था? पीटर बेल नाम से मतलब कि पोएम लिखा। एज ए रिप्लाई और rather a revival to Coleridge. इसी के रिप्लाई में उन्होंने कॉलरिज ने कौन सी पोएम लिखी? द एंशिएंट मार्नियर। ओके, ये दो मतलब कि Wordsworth ने कौन सी पोएम लिखी? पेटर बेल लिखी। और जो कॉलरिज थे, कॉलरिज ने इसी के, इसी के पोएम मतलब कि बेस पर क्या लिखा है? द एंशिएंट मार्नियर। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट। इन 1798 में Wordsworth and Coleridge produced lyrical ballad.
ठीक है, सेवन मतलब कि 1798 में Wordsworth और कॉलरिज ने एक lyrical ballads manifesto of English romantic criticism, मतलब इससे लिया गया इंग्लिश रोमांटिक क्रिटिसिज्म के मैनिफेस्टो से क्या लिखा उन्होंने, लिरिकल बैलेड्स को प्रोड्यूस किया। फिर कॉलरिज कंट्रीब्यूट, उसमें उन्होंने कॉलरिज ने कितनी पोएम्स दी, 4 पोएम्स दी एंड Wordsworth की 19 पोएम्स इसमें शामिल थी। ठीक है, मतलब कि 19 पोएम्स Wordsworth की थी और 4 पोएम्स कॉलरिज की थी, दोनों मिला करके ये बनी पोएम को क्या, लिरिकल बैलेड्स। इन सेकेंड, ये फर्स्ट एडिशन था, सेकेंड एडिशन इसका कब आया, 1800 में। फर्स्ट एडिशन आया था 1798 में, सेकेंड एडिशन आया था 1800 में। फिर Wordsworth include a preface detailing, Wordsworth जो उन्होंने इंक्लूड किया क्या, प्रीफेस डिटेलिंग पोइटिकल प्रिंसिपल, मतलब प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स, ये इंक्लूड किया गया। ठीक है, सेकेंड इनके एडिशन में। फिर क्या हुआ, थर्ड एडिशन आया कब, 1802 में, मतलब कि 1802 में क्या आया, उनका थर्ड एडिशन आया। Wordsworth एडेड इन, अब इसमें क्या ऐड किया, appendix title poetic diction add किया गया। क्या ऐड किया, appendix title poetic diction add किया गया है। A fourth and final edition of lyrical ballads, ये कौन सा, अब फिर जब फोर्थ एंड फाइनल एडिशन आया वो कब आया, ठीक है, वो आया 1805 में आया। ठीक है, 1805 में पब्लिश किया गया जो उनका फाइनल एडिशन था। ठीक है, किस नाम से, लिरिकल बैलेड से। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या है। देखिए, in 1799 he along with sister Dorothy moved back to Lake District and settled at Dove Cottage in Grasmere. 1799 में वह अपनी सिस्टर डोरोथी के साथ कहाँ गए, बैक टू लेक, फिर से वापस कहाँ गए, लेक डिस्ट्रिक्ट, मतलब settle to Dove Cottage in the village Grasmere के एक छोटे से गांव डव कॉटेज में वो सेटल्ड हो गए। फिर 1802 में ही and Dorothy travel to France. अब वो 1802 में कहाँ के लिए यात्रा किए, फ्रांस के लिए। फिर so that he could meet his daughter, इसलिए वह अब किससे मिले, वह अपनी मतलब कि डॉटर से मिले। ठीक है, मिल सकते थे। कैरोलिन, उनकी डॉटर कौन थी, कैरोलिन। ये कैसी डॉटर थी, इलीगल। ठीक है, मतलब कि अनेट वालन जिनसे इनके लव करते थे उन्हीं की डॉटर थी। ठीक है, और रिटर्निंग टू इंग्लैंड, इंग्लैंड से लौटते समय ही मैरिड मैरी हचिनसन, जब इंग्लैंड से वो लौटे उसके बाद उन्होंने मैरी हचिनसन से शादी कर ली। ओके, 1802 में। फिर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, इन इन 1805 में ही finished his poem to Coleridge. 1805 में उन्होंने पोएम टू कॉलरिज नाम की एक पोएम आई, उसको उन्होंने फिनिश किया, बट रिफ्यूज टू पब्लिश, लेकिन इसको पब्लिश करने से उन्होंने मना कर दिया। It until he would complete the Recluse, है ना, वो, वो सोच रहे थे कि तब तक रिक्लूज कंप्लीट हो जाएगा। A long piece for which the poem to Coleridge, मतलब ये बहुत बड़ी पोएम थी पोएम टू कॉलरिज, है ना, एक मतलब इसका एक छोटा सा पीस था ये रिक्लूज नाम का। वुड बी ए प्रोलॉग, ये क्या था एक, ये एक प्रोलॉग था, है ना। इन 1810 में Wordsworth and Coleridge were separated over the later opium addiction, है ना, वो 1810 में Wordsworth और कॉलरिज अलग-अलग हो गए, है ना, और लेटर ओपियम एडिक्शन में। फिर 1813 में ही with Dorothy moved to Rydal Mount, और 1813 में उन्होंने वो कहाँ गए, 1813 में वह और अप-, उनकी जो सिस्टर डोरोथी थी वो कहाँ पे मूव हुए, रेडल माउंट में, कहाँ, Ambleside, where he, he spent rest almost 50 years of his life. और यहाँ पे अपने लाइफ के पूरे 50 इयर्स उन्होंने रेस्ट किया, मतलब कि बिताया, ठीक है। फिर 1814 में क्या हुआ, Wordsworth published the Excursion as the second part of three part work of the Recluse. Recluse का जो सेकंड पार्ट का मतलब थर्ड पार्ट था एक्सकर्जन, उन्होंने इसको पब्लिश करवाया। फिर इन 1843 he was named poet laureate of England. फिर 1843 में ये मतलब पोएट लॉरेट इंग्लैंड के पोएट लॉरेट नेम से इनको पुकारा गया है, ठीक है। फिर क्या हुआ, ऑन 23 अप्रैल 1850 ही डाइड ऑफ प्लेरिजी, मतलब कि प्लेरिजी से ये थ-, मतलब 23 अप्रैल 1850 में इनकी मृत्यु हो गई, inflammation of lining around the lungs, ठीक है, इनकी वजह से। चलिए कुछ और मोस्ट इम्पॉर्टेंट है चीज़ें, उनको भी देख लेते हैं। देखिए, a few months after his death, मतलब कि डेथ के थोड़े ही दिन, थोड़े ही महीनों बाद his widow Mary published his lengthy autobiographical poem to Coleridge. मतलब जो इनकी वाइफ थी विडो, मतलब अब वो विडो हो चुकी थी क्योंकि Wordsworth मतलब कि डाइड हो गई, हो चुके थे, डेथ हो गई थी, तो उन्होंने जो पोएम टू कॉलरिज नाम की एक पोएम लिखा था, इनकी ऑटोबायोग्राफिकल थी, उनको उनकी जो विडो मतलब कि मैरी हचिनसन थी, उन्होंने इसको पब्लिश करवाया एज द प्रेल्यूड 1850 में, ठीक है। दो इट वाज कंप्लीट इन अठारह, और प्रेल्यूड नाम की जो पोएम थी उनकी ऑटोबायोग्राफिकल, वो 1805 में मतलब कि कंप्लीट हुई थी और 1850 में वो पब्ल मतलब कि पूरी तरीके से पब्लिश करवा दी गई थी। ओके, चलिए पब्लिश किसने करवाया? मैरी हचिनसन ने। To be noted, Wordsworth compose some of finest poem during the year 1798 से 1799 में, मतलब कि 1798 से 1799 में इन्होंने कुछ पोएम अपनी कंपोज किया था। फाइनेस्ट पोएम द प्रिल्यूड इन इसकी इनकी क्या थी? His autobiographical poem is considered to his masterpiece. किसके नाम से जानी जाती? इनके मास्टरपीस के नाम से जानी जाती थी, ऑटोबायोग्राफिकल पोएम थी इनकी, ठीक है, इनकी लाइफ से related. Wordsworth, Coleridge and Southey came to known as the lake lake poets. मतलब Wordsworth और कॉलरिज एंड रॉबर्ट साउदी, ये तीनों को साथ में मिला करके क्या कहा जाता है? लेक पोएट के नाम से ये जाने जाते हैं। ओके फ्रेंड, किस की कौन से पोएट से? लेक पोएट के नाम से ये जाने जाते हैं। ओके, चलिए देख लेते हैं next point, some famous books lectures essay on Wordsworth. कुछ फेमस बुक्स लेक्चर्स ऐसे Wordsworth के हैं, देख लेते हैं कौन कौन से हैं। William Hazlitt's lectures on the English poet 1818, मतलब कि Wordsworth पर इन्होंने लिखा क्या, विलियम हैजलिट ने लिखा क्या Wordsworth पे की, मतलब कि मॉर्न में आप कह सकते हैं या फिर उनके बेस्ड पर लिखा गया क्या, lectures on the English poet 1818। फिर सेकंड है एडलस हॉक्सले ने क्या लिखा Wordsworth पर, Wordsworth in the tropics in holy face and other essay 1929। Okay, 1929 में क्या लिखा गया है, एडलस हॉक्सले ने लिखा Wordsworth इन द ट्रॉपिक्स, ठीक है। फिर इनके बेस पर ये इन्होंने लिखे हैं ये वर्क कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जॉन स्टुअर्ट मिल्स ने लिखा ऑटोबायोग्राफी 1873, ये लिखा। मैथ्यू अर्नोल्ड ने लिखा मेमोरियल वर्स 1850। ये सब Wordsworth के याद पर लिखे गए हैं। ओके, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। ओके, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछे भी जा सकते हैं। अब ये है आपके विलियम Wordsworth के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पोएम्स, ठीक है, फेमस पोएम्स हैं जो विलियम Wordsworth पर लिखी गई हैं। देख लेते हैं फेमस पोएम कौन कौन सी है। 1793 में क्या लिखा गया है, an evening walk address to a young lady. An evening walk जो लिखा गया है किस पर, किसको एड्रेस किया गया है, इसमें यहाँ एक यंग लेडी को एड्रेस करते हुए उन्होंने एक पोएम लिखी एन इवनिंग वॉक। कब लिखा है, 1793 में। ओके, फिर इसके बाद क्या लिखी गई है, इसके बाद फिर से 93 में लिखी गई है डिस्क्रिप्टिव स्केच क्या लिखा गया है फ्रेंड? डिस्क्रिप्टिव स्केच ये भी इनकी पोयम है और ये भी 1793 में लिखा गया है, ठीक है। और 1815 में क्या लिखी गई है? लाउडेवियम नाम की पोयम लिखी गई है 1815 में, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट इनकी पोयम है। 1798 में लिखी गई है lines written above Tintern Abbey, Tintern Abbey नाम की पोयम लिखी गई है 1798 में, फिर ठीक है। फिर 1798 में लिरिकल बैलेड नाम की पोयम लिखी गई है, ओके। क्या लिखी गई है? लिरिकल बैलेड नाम की, ओके। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट पोयम है 1806 में इंटीमेशन ऑफ इमॉर्टलिटी लिखी गई है। 1807 में पोयम्स वन मतलब फर्स्ट एंड सेकंड लिखी गई है इसी की। फिर 1819 में पेटर बिल कब लिखा गया है? 1819 में लिखी गई है। 1822 में memorials of the tour of continent लिखा गया है। फिर 1888 में द रिक्लूज लिखा गया है। कब लिखा गया है? 1888 में द रिक्लूज लिखा गया है। 1819 में द वैगनर लिखा गया है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाते हैं और ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसके। 1815 में द हॉट डॉय ऑफ रेलस्टोन लिखा गया है। 1801 में अपान वेस्ट वेस्टमिनिस्टर ब्रिज लिखा गया है। 1835 में यारो रिविजिटेड लिखा गया है, ठीक है। इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट पोएम थी। ओके फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड्स आज हम लोग यहीं तक इसको पढ़ते हैं और नेक्स्ट डे में फिर इनके आगे के और भी वर्क्स और भी जितने भी पोएम्स जितने भी सनेट्स लिखे हैं, ठीक है, उनके बारे में हम लोग कुछ डिस्कशन करने वाले हैं। ओके फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड्स अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। englishwithmaya नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप उसको ज्वाइन करो, आपको वहाँ से सारे पीडीएफ मिल जाएंगे। ओके फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड कैसी लगी क्लास अपना फीडबैक ज़रूर दें और बताएं कि आपको जो टीजीटी की तैयारी चल रही है आपकी कैसी चल रही है और ये क्लास आपके लिए कितनी बेनिफिशियल। ओके फ्रेंड, चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग क्लास को ओवर करते हैं। ओवर करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you so much.